Hello friends, तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता। ये नाश्ता जितना देखने में हेल्दी लग रहा है उतना ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। इसको आप सुबह के नाश्ता हो या टिफ़िन हो, आप आराम से इसको बना के खा सकते हैं। ये बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, फटाफट से ये बन के रेडी हो जाता है। आप देख सकते हैं ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है ये नाश्ता। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए बेसन। तो मैं यहाँ पे एक कप बेसन ले रही हूँ, ये चने का बेसन है। उसके बाद बेसन लेने के बाद मैं यहाँ पे ले लूँगी फ्रेंड्स एक कटा हुआ प्याज, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है। उसके बाद मैं थोड़ा सा शिमला मिर्च ले लूँगी, इसको भी हमने बारीक सा काट लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे गाजर लूँगी, गाजर को हमने घिस के ले लिया यानी कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं टमाटर ले रही हूँ, टमाटर का बीज हमने निकाल दिया है, बीज निकाल के उसके बाद मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आपको टमाटर पसंद है तो आप लीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं। उसके बाद अदरक और मिर्च मैं ले रही हूँ, मिर्च आप अपना अकॉर्डिंग लीजिए, आपको कितना ज़्यादा तीखा कम ज़्यादा खाना पसंद है उसके हिसाब से लीजिए। और मैं ढेर सारा धनिया ले रही हूँ, धनिया से इसका टेस्ट और लुक दोनों ही बहुत अच्छा आता है। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक, इसके बाद हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हमें कुछ भी डालने का ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही में ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा बनके टेस्टी बन के रेडी होता है। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी, ज़्यादा एक बार में पानी ना डालें, थोड़ा ही थोड़ा करके इसमें पानी डालें और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें ज़्यादा इसका पतला बैटर नहीं रखना है, तो मुझसे यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें मैं डाल चुकी हूँ। तो इसके इसको थोड़ा सा गाढ़ा करने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा बेसन और मुझे मिक्स करना पड़ेगा, तो मैं थोड़ा सा और बेसन इसमें मिक्स कर दी हूँ, आप देख सकते हैं। इस तरीका का तरीके का हमें इसका बैटर चाहिए। तो ये बन के रेडी हो चुका है। तो अब हम इसको रखते हैं साइड में और हम करेंगे चटनी का तैयारी। तो चटनी बनाने के लिए हमें ये मिक्सी का जार लेना है, उसमें डालना है मुझे मूंगफली जिसको हमने रोस्टेड किया है। उसके बाद ये हमें चना है, रोस्टेड चना है, और मैं इसमें तीन कली लहसुन डालूँगी। उसके बाद अदरक और अपना अकॉर्डिंग आप मिर्ची डालें। उसके बाद हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे और हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, आपको कैसा चटनी चाहिए उसके हिसाब से इसमें आप पानी ऐड करें। तो आप देख सकते हैं चटनी बनके रेडी हो चुका है। ये देखने में बहुत ही अच्छा लगता है, ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये नाश्ता के साथ तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हम इसमें तड़का लगा रहे हैं। तड़का के लिए हमें इसमें हमने डाला है राई और मिर्च। राई मिर्च से हमने इसमें तड़का लगाया है। आपके पास करी पत्ता है तब इसमें करी पत्ता भी ऐड कर सकते हैं, उसे बहुत अच्छा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है उसमें। उसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, लेंगे बैटर हमने जो बना के रखा था, इसमें चुटकी भर हम सोडा डालेंगे।
सोडा डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स हमें कर लेना है इस तरीके से। और अच्छे से आप अगर सोडा नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें इनो भी थोड़ा सा ये ऐड कर सकते हैं, और नहीं तो आप सोडा ऐड कीजिए, इससे ये सॉफ्ट और फ्लफी बनता है नाश्ता। तो इसके लिए मैं इसमें चुटकी भरी नमक सोडा डालूँगी। उसके बाद हमने फ्रेंड्स यहाँ पे तवा यानी पैन हमने गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। तो अब हम पैन में लगाएंगे तेल। हम तेल ज़्यादा नहीं यूज करेंगे, हमें कम ही करना है। अगर आप ज़्यादा तेल यूज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, नहीं तो जैसे मैं लगा रही हूँ आप वैसे ही बनाइए, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। उसके बाद ये गर्म होने के बाद मैं इसमें डालूँ डालूँगी सॉरी तिल। तिल हमें इसमें डालने से बहुत ही अच्छा ज़्यादा फ्लेवर आता है, मतलब यानी टेस्ट आप खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसके लिए थोड़ा सा हमें तिल इसमें डाल देना है। उसके बाद हमें ये बैटर जो लिया था, बैटर को हमें मिक्स करके इसमें करछी भर के हमें इस तरीके से, ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है, बस थोड़ा सा हमें इस तरीके से फैला देना है। तो इसमें हम मैं इसमें तीन डाल रही हूँ। आपके पास छोटा है तो एक ही डाल के बनाइए, मेरा बड़ा है तो मैं इसमें पैन में तीन बना रही हूँ। अब इसको मैं ऊपर से भी थोड़ा सा तिल डाल दूँगी ताकि दोनों तरफ से खाने में अच्छा लगे और लुक भी अच्छा आए। तो ये तिल डालने के बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, हमें इसके इसको ढक देना है और ढक के गैस का फ्लेम हमें एकदम मीडियम टू हाई कर। और आप देख सकते हैं ये एक साइड से हो चुका है। तो अब हम ऊपर से ये ड्राई हो गया है, तो अब हम इसको पलट देंगे आराम से। तो आप छोलन की सहायता से इसे आराम से पलट दीजिए। आप चाहे तो इसमें ऊपर से ऑयल और लगा सकते हैं, नहीं तो बिना ऑयल का भी आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं ये साइड से कितना अच्छा से ये पक के रेडी हो चुका है। तो दोनों साइड से मैं सेम तरीके से इसको हम पका लेंगे एकदम धीमे से आंच पे। तो इसको हमें फिर से ढक देना है ताकि दोनों तरफ से अच्छे से ये पक के रेडी हो जाए। तो आप देख सकते हैं ये एकदम से रेडी हो चुका है और ये ऊपर से क्रिस्पी लगता है, अंदर से सॉफ्ट लगता है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स। इसको आप ज़रूर एक बार बनाइए और खाइए और मुझे भी बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके भी हमें ज़रूर बता दीजिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसा लगा। और इसको आप इंजॉय कीजिए चटनी के साथ। अगर आपके पास ये चटनी नहीं बना रहे हैं, नहीं खाते, तो आप सॉस के साथ भी इसको खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो इसको ज़रूर बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। तो तब तक के लिए बाय।